तरफ जहां Canada के PM को सबसे बड़ी कीमत चुकानी पड़ी है अब भारत से पंगा लेने का, और भारत ने ले लिया है बहुत बड़ा एक्शन, असर दिखना भी शुरू हो गया है। तो वहीं दूसरी तरफ चाइना के साथ भी भारत के पंगे शुरू हो गए हैं। चाइना ने भारत के तीन खिलाड़ियों को रोका और जिसके जवाब में भारत ने भी एक्शन लिया है। जानेंगे इन दोनों देशों के साथ इस वक्त भारत के क्या पंगे चल रहे हैं। जियोपॉलिटिक्स में धमाल मचा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। बात करें चाइना की तो आपको बता दें चाइना में चल रहा है इस वक्त एशियन गेम्स 2023 और इस गेम में हिस्सा लेने के लिए अलग-अलग जगह से एथलीट पहुंच रहे हैं। भारत के एथलीट भी पहुंच रहे थे, पर यहां पर चाइना के द्वारा अरुणाचल प्रदेश के तीन खिलाड़ियों को आने नहीं दिया गया, इनके वीजा को अनुमति नहीं दी गई। अब आपको बता दें ऐसा क्यों हुआ, तो अरुणाचल प्रदेश के बारे में तो जग जाहिर है, अरुणाचल प्रदेश को चाइना अपना हिस्सा मानता है और अरुणाचल प्रदेश के खिलाड़ियों के लिए या लोगों के लिए जब ये वीज़ा जारी करता है ना, तो वो वीज़ा होता है स्टेपल वीज़ा। अब स्टेपल वीज़ा क्या होता है, हिंदी में बोले तो नत्थी वीज़ा। नत्थी वीज़ा में क्या होता है, ये वीज़ा के साथ पासपोर्ट के साथ ना एक अलग से कागज़ लगा देते हैं और उस कागज़ में लिखा रहता है ब्यौरा क्यों आए थे, किस लिए आए थे, यहाँ क्या क्या किया और क्या क्या नहीं किया। और जब एयरपोर्ट पे ये वापस आने के लिए पहुँचते हैं ना, तो उस नत्थी वीज़ा को फाड़ लिया जाता है और फाड़ कर उसे फेंक दिया जाता है। मतलब वो बंदा वहाँ क्या गया, क्यों गया, क्या किया, वो बिल्कुल भी पता नहीं चलता है। अरुणाचल प्रदेश के लिए और जम्मू कश्मीर के लिए चाइना अब तक इसी तरीके का वीज़ा का इस्तेमाल करता था। तो पिछली बार जब हमारे वुशु प्लेयर यहाँ पर एयरपोर्ट पहुँचे तो पता चला कि यहाँ नत्थी वीज़ा दिया गया है। अब जैसे ही पता चला कि नत्थी वीज़ा है तो भारत ने उन्हें एयरपोर्ट पर ही रोक लिया और चाइना को कहा कि आप नत्थी वीज़ा क्यों जारी कर रहे हो, ये हमारा हिस्सा है और आपको यहाँ पर प्रॉपर जो वीज़ा होता है, नॉर्मल वीज़ा, वो जारी करो, जिसको चाइना ने मना कर दिया। और अब चाइना ने भारत के उन तीन खिलाड़ियों को भी इस वुशु गेम के प्रोग्राम में भाग लेने से मना कर दिया। आपको बता दें, जैसे ही ये किया गया है उसके बाद भारत सरकार की तरफ से भी एक्शन लिया गया। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं ये आर्टिकल अरिंदम बागची द्वारा दिया गया ये बयान है, जिस बयान में ये कहा गया कि हमने यहाँ पर स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट यहाँ पर कर दिया है। अब इसके जवाब में भारत सरकार ने एक और एक्शन लिया। एशियन गेम के लिए union sports minister Anurag Thakur जाने वाले थे, इन्होंने भी अपना वहाँ जाना कैंसिल कर दिया है। खैर, अरुणाचल प्रदेश के तीन खिलाड़ियों को एंट्री नहीं मिला तो भारत ने भी यहाँ जाने से सीधे सीधे इनकार कर दिया है और ये कहीं ना कहीं भारत अपनी मजबूत स्थिति को दर्शा रहा है। ओलंपिक काउंसिल ऑफ India ने कहा कि नहीं, चाइना ने तो वीज़ा दिया था, लेकिन ये वीज़ा स्टेपल वीज़ा था और इस पर भारत को फैसला लेना था। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ दुनिया हैरान है कि आखिर जस्टिन ट्रूडो ऐसा कर क्यों रहे हैं, अपने ही देश को पाकिस्तान बनाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं। अब ऐसे सवाल उनके घर में भी हो रहे हैं। कहा जा रहा है कि इसी तरीके से पाकिस्तान ने भी किया था, इसी तरीके से नाजी, इसी तरीके से हिटलर ने भी जर्मनी में आने वाले आर्थिक संकट को छिपाने के लिए दोष देना शुरू कर दिया कि यहूदियों ने हमारे साथ ऐसा किया और यहूदियों की तरफ जनता का ध्यान मोड़ दिया। पाकिस्तान में भी अगर आप देखेंगे तो पाकिस्तान ने भी अपनी जनता के साथ कुछ वैसा ही किया। जो पाकिस्तानी सेना है, हमेशा से चाहते थे वो कि भारत के साथ एक दुश्मनी दिखती रहे ताकि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी सेना का जो महत्व है वो बना रहे। और वैसा ही कुछ इस वक्त जस्टिन ट्रूडो भी कर रहे हैं। अभी हालात Canada के बहुत बुरे हैं और इन बुरे हालातों के बीच में Canada के PM लगातार पंगे ले रहे हैं। Canada के इतिहास के बारे में बात करें तो आपको बता दें, भारत ही नहीं बांग्लादेश के खिलाफ भी काम कर चुका है Canada. शेख मुजीबुर रहमान के हत्यारों को भी शरण दी है और न ही उसे लौटाकर वापस दिया है। कई बार कहने पर भी प्रत्यर्पण नहीं हुआ है। भारत और Canada के संबंध हर रोज बिगड़ रहे हैं। Canada का जो भी आरोप है, पर उसके विपरीत भारत बार बार कहता है कि आप हमारे देश के खिलाफ काम करने वाले लोगों को, खालिस्तानी समर्थकों को शरण दे रहे हो, जो गलत है, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। पर आपको बता दें, इससे पहले Canada बांग्लादेश के संस्थापक शेख मुजीबुर रहमान के हत्यारों को भी शरण दे चुका है। Canada ने 1975 में शेख मुजीबुर रहमान के मुख्य हत्यारे और बांग्लादेश की सेना के पूर्व अधिकारी नूर चौधरी सहित अन्य दक्षिण एशियाई लोगों को लगभग 30 सालों तक शरण दी है। आपको बता दें, इस समय Canada का जो कानून है वो दोषियों को वापस भेजने में प्रतिबंध लगाता है, खास तौर पर उन देशों में जहां मौत की सजा दी जाती है। बांग्लादेश की ओर से चौधरी के प्रत्यर्पण के लिए कई बार अनुरोध किया गया, लेकिन Canada ने उसकी हर डिमांड को अनसुना कर दिया।
खैर, ऐसा ही खालिस्तानियों के साथ भी है। भारत में हंगामा करते हैं और ये Canada पहुंच जाते हैं और Canada फिर इन्हें वापस आने नहीं देता है या फिर उन्हें संरक्षण देता है। भारत कई बार कह भी चुका है, लेकिन इसके बावजूद कोई असर नहीं पड़ता है। पर अभी जो बवाल खड़ा किया है ट्रूडो ने, उसका असर देखिए इकोनॉमिक तौर पर तो पड़ ही रहा है, पर अब भारत ने सबसे बड़ा एक्शन लिया है और ये एक्शन एक ऐसी चोट है जिसे बिल्कुल भी नहीं भूल पाएगा Canada. अब आप सोच रहे होंगे ये सब कुछ खड़ा कर कर शायद Canada के PM को मिल गई वो चीज़ वो हासिल करना चाहते थे, लोकप्रियता और ताकत, ताकि कुर्सी पर जमे रहें। लेकिन स्क्रीन पर आप देखिए, इस वक्त रेटिंग दी जा रही है, कहा जा रहा है कि जस्टिन ट्रूडो लगातार गिर रहे हैं, पिछड़ रहे हैं और जो विपक्ष के नेता हैं पियरे पोलिवरे, ये आगे आते जा रहे हैं। इनकी अप्रूवल रेटिंग लगातार बढ़ रही है। अब जहां तक बात रही भारत के कदम की, तो आपको बता दें भारत वैसी जगह पर मार रहा है जिस जगह से Canada को वापस लौटना मुश्किल होगा। Canada में सबसे ज़्यादा क्या है, भारतीय जो स्टूडेंट हैं वो जाते हैं, वो वहाँ पढ़ते हैं और उससे एक अच्छी खासी रेवेन्यू Canada को होती है। आपको बता दें Canada की स्थिति इस वक्त बहुत ख़राब है और ये जो वीज़ा कैंसिल हो रहा है ना, ये अब एक कदम और आगे बढ़कर हो सकता है ये हो जाए कि अब कभी भी स्टूडेंट Canada की तरफ रुख ना करें और ये Canada की इकोनॉमी में सबसे बड़ा चोट होगा। बस आप समझ लीजिए, जब सारी चीज़ें बंद होंगी ना तो क्या होगा, ये जो खालिस्तान भारत में बनने की बात हो रही थी, ये खालिस्तान Canada में ही बनेगा। जैसे पाकिस्तान बर्बाद हो गया, जर्मनी बर्बाद हो गया, वैसे ही सीन Canada का बनने को तय हो गया है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।